Hello friends, welcome to Tech Streamer. दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं Airtel की बिल्कुल नई एंड एडवांस वाली apn सेटिंग, जिससे दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी speed देखने के लिए मिल जाती है अपने Airtel नेटवर्क के ऊपर। तो दोस्तों आपको 30 एमबीपीएस से ऊपर का speed यहाँ पे मिल जाएगा अगर आप इस वाले apn को यूज करते हैं। मैं आपको लाइव speed टेस्ट करके दिखाऊंगा वीडियो के एंड में, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। एंड दोस्तों स्टेप्स को बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि अगर आप स्टेप्स को मिस करते हैं तो हो सकता है ये आपका apn वर्क ना करे। तो दोस्तों इस वाले apn के अंदर आपको अच्छी डाउनलोड speed तो मिल जाती है, 30 एमबीपीएस के ऊपर की speed आपको मिल जाएगी। साथ में दोस्तों जो अपलोड speed है वो भी दोस्तों 2 से 3-4 एमबीपीएस तक की मिल जाती है, जो कि सफिशिएंट होता है अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं तो आपके पिंग को ठीक करने के लिए। और इससे और इस वाले apn को लगाने से फिर आपको पिंग में भी कोई problem नहीं आएगा। तो ओवरऑल दोस्तों काफ़ी अच्छी apn सेटिंग है, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। एंड उसके पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑल पे सेट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर आपको नेटवर्क एंड internet नाम का एक ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको सिंपली टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज के ऊपर आपको मोबाइल नेटवर्क्स नाम का एक ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर टैप कीजिए। अपने Airtel सिम को सिलेक्ट कीजिए। नीचे में एडवांस का ऑप्शन है, उसके ऊपर टैप करने के बाद आपको एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन मिलता है, उस पर टैप करके आपको ये पेज ओपन कर लेना है। अब दोस्तों ये जो एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन है अलग-अलग फोन में अलग-अलग जगह पे हो सकता है, तो आप इसको सर्च करके ओपन कर लीजिए। एंड इसके बाद दोस्तों इस वाले पेज के ऊपर आपको ऊपर में जो 3 डॉट्स दिखते हैं उसके ऊपर टैप करके रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करके अपने apn को डिफॉल्ट पे रीसेट कर लीजिए। तो मैंने पहले से apn क्रिएट करके रखा है तो मैं रीसेट नहीं कर रहा हूं, आप लोग एक बार रीसेट जरूर कर लेना। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक प्लस का साइन दिखता है या फिर क्रिएट न्यू apn का एक ऑप्शन दिखेगा, उसके ऊपर टैप करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का एक फॉर्म ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको सारी डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी एक नया apn क्रिएट करने के लिए। तो जो डिटेल्स मैं फिल करने वाला हूँ सारी डिटेल्स आप भी सेम टू सेम फिल कर दीजिए। तो फ्रेंड्स अब मैंने इस फॉर्म को पूरा फिल कर दिया है, आपको एक एक करके सारी डिटेल्स यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे नेम फिल करना है, तो नेम के ऊपर टैप कीजिए और फ्रेंड्स नेम के अंदर आपको लिखना है Airtel space four G space blaze. तो जैसे मैंने लिखा है सेम टू सेम लिख देना एंड Airtel का ए आपको बिल्कुल कैपिटल लिखना है। इसके बाद ओके पे टैप कीजिए। नेक्स्ट हो जाता है apn का ऑप्शन, उसके ऊपर आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको लिख देना है Airtel G P R S dot com. यहाँ पे दोस्तों सारा आपको स्मॉल में लिखना है, फिर आपको ओके के ऊपर टैप करना है। इसके बाद दोस्तों प्रॉक्सी को आपको नॉट सेट पे छोड़ देना है, फिर पोर्ट को आपको नॉट सेट पे छोड़ देना है। इसके नीचे दोस्तों यूजर नेम का ऑप्शन है, उसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे आपको लिखना है Airtel 4G और यहाँ पे Airtel और 4G के बीच में कोई भी स्पेस नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों पासवर्ड नॉट सेट होगा एंड सर्वर के ऊपर आपको टैप करके लिखना है स्टार नाइन नाइन हैश। सो जैसे मैंने लिखा है सेम टू सेम आप यहाँ पे लिख दीजिए। इसके बाद सिंपली आप ओके के ऊपर टैप कर दीजिए।
दोस्तों सर्वर के बाद आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C, M N C. So आपको इन सारे ऑप्शंस को नॉट सेट पे छोड़ देना है, जैसा है वैसे ही छोड़ देना है। स्पेशली दोस्तों यहाँ पे जो एम सी सी और एम एन सी नाम के दो ऑप्शंस हैं, ये एरिया वाइज डिफर करते हैं, एरिया कोड्स होते हैं, तो इनको भी आपको बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, अदरवाइज apn आपका वर्क नहीं करता है। इसके बाद दोस्तों ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको टैप करना है और यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है PAP, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। apn टाइप के अंदर दोस्तों आपको लिख देना है डिफॉल्ट कोमा SUPL, तो जैसे मैंने लिखा है सेम टू सेम लिख दीजिए। उसके बाद ओके पे टैप कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों apn प्रोटोकॉल का ऑप्शन है, सो यहाँ पे आपको I P V four slash I P V six को चूज कर लेना है। इसके बाद है apn रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, इसके अंदर भी same to same I P V four slash I P V six को आपको चूज कर लेना है, क्योंकि आपके फोन के ऊपर आई पी वी फोर या फिर आई पी वी सिक्स कोई भी हो सकता है। दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग हो जाती है बियरर की, तो बियरर के ऊपर आपको टैप करना है फ्रेंड्स, एंड यहाँ पे आपको अनस्पेसिफाइड के टिक को सबसे पहले हटा देना है और यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एल टी ई को सिलेक्ट कर लेना है। तो अगर आपके फोन के ऊपर मल्टीपल ऑप्शन सिलेक्ट होते हैं तो भी आप एल टी ई को सिलेक्ट कीजिए, अगर आपके फोन के ऊपर सिंगल ऑप्शन सिलेक्ट होता है तो भी आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एल टी ई को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों सिंपली ओके के ऊपर टैप कर दीजिए और इसके बाद दोस्तों आपको एम वी एन ओ टाइप का एक ऑप्शन मिल जाता है, वो भी आपका नॉट सेट रहेगा। सो, अब आपने इस वाले फॉर्म को पूरा फिलअप कर लिया है दोस्तों। तो अब बारी आती है लाइव स्पीड टेस्ट की। दोस्तों आगे के प्रोसेस को दिखाने के पहले अगर आपने अभी तक इस वाले वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। लाइक टारगेट दोस्तों 500 लाइक्स का रखता हूं, तो जरूर से लाइक कर देना। अब दोस्तों यहाँ पे ऊपर में आपको जो थ्री डॉट्स दिखते हैं उसके ऊपर टैप करना है आपको और यहाँ पे सेव पे टैप करके इस वाले apn को आपको सेव कर लेना है। और दोस्तों अब इस वाले apn के बगल में जो आपको सर्कल दिखता है उस पर टैप करके इस वाले apn को आपको इनेबल कर लेना है। तो अब दोस्तों हमारा apn सेट हो चुका है। अब बारी आती है लाइव स्पीड टेस्ट की। तो मैं आपको लेके चलता हूं ऊकला के ऊपर एंड यहाँ पे आपको लाइव स्पीड टेस्ट करके दिखाता हूं। तो फ्रेंड्स अब हम अपने लाइव स्पीड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्टिंग स्पीड है हमारी 25 Mbps एंड ये 32 33 Mbps तक यहाँ पे जा रही है। तो मतलब देख सकते हैं दोस्तों आपको कितना अच्छा स्पीड यहाँ पे मिल जाता है अगर आप इस वाले apn को यूज करते हैं तो। और साथ में दोस्तों डाउनलोड स्पीड के साथ साथ अपलोड स्पीड भी आपको 2-3 Mbps का आसानी से मिल जाएगा, जो कि दोस्तों सफिशिएंट होता है आपके लिए। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं तो कोई भी आपको उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी पिंग के ऊपर। तो अगर मैं एक बार और यहाँ पे लाइव स्पीड टेस्ट स्टार्ट करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट टाइम भी ऑलमोस्ट दोस्तों हमें सेम रिजल्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, 25 Mbps, 29, 30 Mbps तक का स्पीड मिल जाता है। और साथ में दोस्तों अपलोड स्पीड भी काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल दोस्तों apn बहुत अच्छा है, इसको आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कितनी स्पीड मिल रही है, क्या परफॉर्मेंस मिल रही है। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसको अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you very much.